नमस्कार, राम राम साई, काई हालचाल है जीवड़ा थाको। आशा और उम्मीद करूं कि ते सगला बढ़िया हो और मजे में हो। साथियों, आज की क्लास हम Pashu Paricharak भर्ती को लेकर कवर, इसमें राजस्थान का जीके हम कवर करेंगे, तो मेरे सभी नौजवान और विद्वान साथी लाइव जुड़ जाएं। पहला सवाल आपके सामने है, जो साथी नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको रेगुलर क्लास मिलती रहे। कुछ मेरे साथी पूछ रहे हैं कि सर क्लास का टाइमिंग क्या है, तो सुबह मॉर्निंग में क्लास होती है भाई ग्यारह बजे, ठीक है, और शाम को रात्रिकालीन भंडारा होता है रात को आठ बजे, ठीक है। तो ये टाइम है, अब ध्यान रख लेना, मत पूछना बार बार, है ना। चलो, पहला सवाल है कि राजस्थान में मार्च दो हज़ार बाईस तक ग्रामीण सड़कों की कुल लंबाई कितनी है। पहला सवाल आपके सामने है कि मार्च दो हज़ार बाईस तक ग्रामीण सड़कों की राजस्थान में कुल लंबाई कितनी है। तो साथियों ग्रामीण सड़कें आपको पूछी गई है, तो ध्यान रख लेना एक लाख तैबीस हजार चार सौ इकसठ, एक लाख चौंतीस हजार, एक लाख छप्पन हजार, एक लाख छियासी हजार सात सौ बासठ किलोमीटर। साथियों ये देखो आंकड़े हर साल चेंज होते रहते हैं, इसलिए जो आपको अभी अभी वर्तमान का आप देखोगे तो और इसमें कुछ चेंजिंग मिलेगा, क्योंकि ये लंबाई वो बढ़ती रहती है, सड़कें नहीं बनती रहती है। दो हज़ार मार्च दो हज़ार बाईस तक सड़कों की लंबाई थी एक लाख छियासी हजार सात सौ बासठ पॉइंट दस किलोमीटर। तो जो साथी डी उत्तर दे रहे हैं उन सभी का राइट हो जाएगा। बहुत ही बढ़िया। अब देखो साथियों, सड़कों की मैं बात करूं राजस्थान में, तो कुछ सवाल है जो बेसिक है और एग्जाम में पूछे जाते हैं, उनको आपको याद रखना है। राजस्थान में सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है बताओ। राजस्थान का सबसे लंबा राष्ट्रीय नेशनल हाईवे, राष्ट्रीय राजमार्ग, सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है बताओ। देखें, सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग राजस्थान का। राजस्थान में सबसे छोटा, ध्यान रख लेना। अगला सवाल क्या है कि राजस्थान का सबसे छोटा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है बताओ देखें, है ना। और अगला सवाल है कि सर्वाधिक जिलों से गुजरने वाला राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है। राजस्थान में सर्वाधिक जिलों से गुजरने वाला राष्ट्रीय राजमार्ग। तीन सवाल मैंने आपको पूछे और तीनों के जिसको जवाब आ रहा है तो इसका मतलब उस विद्यार्थी की तैयारी है, है ना, कुछ तो तैयारी है भाई नॉर्मल। अब मुझे आंसर जल्दी से कमेंट करो, सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग कितना है जिसकी लंबाई सात सौ तिरानवे किलोमीटर है बताओ। देखिए राष्ट्रीय राजमार्ग पूछा है, राजस्थान से गुजरता है, जल्दी से कमेंट करो। अब नहीं पता, डापा गोल होगा। अरे ऐसे ऑप्शन देकर तुक्के मारने से थोड़ी काम चलता है, हैं? N H fifty two national highway कौन सा है, बावन फिफ्टी टू, ध्यान रख लेना, सबसे लंबा, जिसकी लंबाई क्या है सात सौ तिरानवे किलोमीटर है। उसके बाद में नेशनल हाईवे ग्यारह आ जाता है, फिर बासठ आ जाता है। और सबसे छोटा पूछा है तो एन एच नौ सौ उन्नीस, एन एच नौ सौ उन्नीस, ठीक है, ये है आपका सबसे छोटा। और इसकी लंबाई कितनी है? इसकी लंबाई है साथियों सबसे छोटा है, इसकी लंबाई केवल पांच किलोमीटर है। और ये कहां पर है? अलवर में है। कहां पर है साथियों? अलवर में है और इसकी लंबाई केवल पांच किलोमीटर है। सर्वाधिक जिलों से गुजरने वाला राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? एन एच फिफ्टी टू है ना, यही हो गया, सबसे लंबा है वही सबसे ज्यादा जिलों से गुजरेगा, तो ये हो गया फिफ्टी टू। कौन सा हो गया भाई? फिफ्टी टू। और ये कितने जिलों से गुजरता है ये भी पूछा जाता है, तो ये आठ जिलों से गुजरता है। कितने जिलों से होकर गुजरता है भाई? आठ जिलों से होकर गुजरता है, जिनमें चूरू, सीकर, जयपुर, टोंक, भीलवाड़ा, बूंदी, कोटा और झालावाड़, ये सारे जिले हैं जहां से ये गुजरता है। तो ये बेसिक चीजें आपको पता होनी चाहिए। राजस्थान का सबसे बिजी, राजस्थान का सबसे व्यस्त राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? यदि पूछे कि राजस्थान का सबसे व्यस्त राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है, राजस्थान का सबसे व्यस्त, सबसे ज्यादा बिजी रहता है, सबसे ज्यादा जहां पर गाड़ियां चलती है, वो आपका है साथियों कौन सा है? एन एच फोर्टी एट। नाम चेंज हो गया ना अभी, आपको पता होगा पहले वाले थे, तो एन एच फोर्टी एट है। कौन सा है? एन एच अड़तालीस, जो सबसे व्यस्त राष्ट्रीय राजमार्ग है। ये हरियाणा से है। हरियाणा से कहां तक जाता है? जो बेरोड अलवर से शुरू होता है और खेरवाड़ा उदयपुर तक, यानी गुजरात की सीमा तक ये जाता है। सबसे लंबा है। इसकी लंबाई बताओ, देखिए कमेंट करो। अगला सवाल देखते हैं। राजस्थान विद्युत नियामक प्राधिकरण R E R R A का मुख्यालय कहां पर है? राजस्थान विद्युत नियामक प्राधिकरण का मुख्यालय कहां पर है? जल्दी से कमेंट करो। जिस भी बलवान और विद्वान साथी को इसका उत्तर आ रहा है वो एक बार जल्दी से कमेंट कर दें भाई। इसकी स्थापना कब हुई थी? R E R A Rajasthan विद्युत नियामक प्राधिकरण की स्थापना एक जुलाई उन्नीस सौ सत्तावन को हुई थी। इसकी स्थापना कब हुई थी? एक जुलाई नाइनटीन फिफ्टी सेवन को इसकी क्या हुई साथियों? इसकी क्या हुई थी? स्थापना हुई थी। ये आपको है ना ध्यान रख लेना है, ये इसकी क्या हुई थी? स्थापना हुई थी। तो ये तो इसकी हो गई भाई स्थापना, ठीक है। अब यहां पर सवाल पूछा जाता है कि राजस्थान विद्युत नियामक प्राधिकरण आयोग की स्थापना कब हुई? अब आयोग की स्थापना हुई थी जनवरी दो हज़ार को, है ना। दो जन आयोग की स्थापना कब हुई थी? इसका एक आयोग बनाया गया, ये बनाया गया जनवरी दो हज़ार में। कब बनाया गया भाई? जनवरी दो हज़ार में बनाया गया। और इसका मुख्यालय कहां बनाया गया? जल्दी से कमेंट करो देखें, इसका मुख्यालय कहां बनाया गया? विद्युत नियामक प्राधिकरण।
बिल्कुल सभी का राइट आ चुका है यहाँ पर जयपुर में। कहां पर है भाई? जयपुर में है। बी आंसर राइट होगा। अगला सवाल देखते हैं, भारत में राष्ट्रीय शुष्क बागवानी अनुसंधान केंद्र स्थित कहां पर है? शुष्क बागवानी अनुसंधान केंद्र कहां पर है भारत में? देखो राष्ट्रीय शुष्क बागवानी जो अनुसंधान केंद्र है साथियों, इसकी स्थापना कब हुई थी? इसकी हुई थी सन 2000 में। कब हुई थी? सन 2000 में इसकी स्थापना हुई थी। और इसका कहां पर है? ये बीकानेर में है। ये आपका बीकानेर में है साथियों। कौन सी नहर है? बीका जी की नहर। चलो अगला सवाल लेते हैं, राजस्थान में कांकरेज नस्ल का प्रमुख केंद्र कहां पर है? कौन सी नस्ल है भाई? कांकरेज। अभी देखो ये पशु की नस्ल है कांकरेज, और बहुत सारे लोगों को पता ही नहीं कि कांकरेज कौन से पशु की नस्ल है। कांकरेज कौन से पशु की है? तो कांकरेज गाय की नस्ल है, है ना, गोवंश की नस्ल है। किसकी है भाई? गोवंश की या गाय की। ये आपकी गोवंश की नस्ल है, ठीक है। इसका प्रमुख केंद्र है भाई जालोर में। कहां पर है? जालोर में। चलो अगला सवाल लेते हैं, राजस्थानी ऊंट का वैज्ञानिक नाम क्या है? क्या सवाल है, ऊंट का वैज्ञानिक नाम पूछा है, है? ऊंट को क्या कहा जाता है भाई? ऊंट को रेगिस्तान का जहाज कहा जाता है ना। रेगिस्तान में आराम से चल जाता है ये, रेत के दौरों में टांगे लंबी होती है। कमेंट करो देखे साथियों, ऊंट को राजस्थान का राज्य पशु, राजस्थान का राज्य पशु चिंकारा के साथ में ऊंट भी है। ऊंट क्या है? राजस्थान का राज्य पशु है। और ऊंट को राजस्थान का राज्य पशु कब घोषित किया गया? कब घोषित किया गया? जल्दी से कमेंट करो। 19 सितंबर 2014 को। 19 सितंबर 2014 को ऊंट का ऊंट को राजस्थान का राज्य पशु घोषित किया गया। और इसका वैज्ञानिक नाम मिलता है कैमेलस ड्रोमेडेरियस। तो जो साथी ए उत्तर दे रहे हैं उन सबका क्या हो जाएगा? राइट हो जाएगा। राजस्थान का दक्षिणतम अक्षांश क्या है? राजस्थान का दक्षिण अक्षांश पूछा गया साथियों। राजस्थान की बात करें तो राजस्थान की उत्तर से, राजस्थान के साथियों उत्तर से दक्षिण की जो लंबाई है वो है 826 किलोमीटर। कितनी है? 826 किलोमीटर। यदि आपको पूछे राजस्थान की चौड़ाई कितनी है पूर्व से पश्चिम की, तो ये आठ सौ उनहत्तर किलोमीटर है। कितनी है? आठ सौ उनहत्तर। कुल क्षेत्रफल कितना है? तीन लाख बयालीस हजार दो सौ उनचालीस वर्ग किलोमीटर। ये राजस्थान का क्या है भाई? कुल क्षेत्रफल है। राजस्थान का दक्षिण अक्षांश हमें पूछा गया है तो ये क्या हो जाएगा? तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश है ना, दक्षिण अक्षांश तेईस डिग्री, तेईस डिग्री तीन मिनट। क्या हो जाएगा? तेईस डिग्री तीन मिनट।
साथियों राजस्थान का यदि आपको पूछे कि उत्तरी अक्षांश तो यह हो जाएगा तेईस डिग्री तीस मिनट। क्या हो जाएगा? तेईस डिग्री तीस मिनट हो जाएगा। यदि आपको पूछे राजस्थान का पूर्वी देशांतर विस्तार कितना है तो उनहत्तर डिग्री तीस मिनट है। कितना है? उनहत्तर डिग्री उनहत्तर डिग्री तीस मिनट है। यह पूर्वी देशांतर है। उनहत्तर डिग्री तीस मिनट से लेकर अठहत्तर डिग्री सत्रह मिनट पूर्वी देशांतर। अगला सवाल है कि निम्न में से किस खनिज के उत्पादन में राजस्थान का भारत में पहला स्थान है? राजस्थान का भारत में पहला स्थान कौन से खनिज में है? फेल्सपार, लिग्नाइट, तांबा या लोहा? तो राजस्थान का मिलता है फेल्सपार में पहला स्थान मिलता है। तो ए उत्तर अपना क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। अगला सवाल क्या है कि निम्न में से कौन सा राजस्थान का एकमात्र विशेष रूप से कमजोर जनजाति समूह है? असुरक्षित जनजाति, राजस्थान का एकमात्र विशेष रूप से कमजोर यानी असुरक्षित जनजाति समूह, भील जनजाति, सेरिया, मीणा या कथोड़ी। तो कौन सा हो जाएगा? जल्दी से कमेंट करो देखें। साथियों ध्यान रख लेना, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सेहरिया। सेहरिया जनजाति है और ये सबसे ज्यादा कहां पर पाई जाती है? सेहरिया राजस्थान में कुल अनुसूचित जनजातियां कितनी है? आरक्षित अनुसूचित जो जनजातियां हैं वो आठ है राजस्थान में, जिनमें सेहरिया है जो कि बारह जिले में पाई जाती है सर्वाधिक। भील सर्वाधिक कहां पर पाए जाते हैं? भील मेवाड़ के क्षेत्र में मिलते हैं, विशेष तौर से उदयपुर में सर्वाधिक देखने को मिलेंगे। मीणा, मीणा जनजाति जो राजस्थान की सबसे ज्यादा शिक्षित एक जनजाति है, हाँ सबसे ज्यादा सरकारी नौकरी में मीणा जनजाति के लोग आपको मिलेंगे। जनजातियों को देखे तो मीणा जनजाति सर्वाधिक कहां पर पाई जाती है? ये आपकी जयपुर और दौसा जिलों में देखने को मिलेगी। जयपुर दौसा में ये मिलेगी। कथोड़ी जनजाति मिलती है ज्यादा कोटा में। कहां मिलती है भाई? कोटा में। नवीनतम वन रिपोर्ट 2021 के अनुसार राज्य के कुल वन क्षेत्र में सर्वाधिक और न्यूनतम वन क्षेत्र वाले जिले क्रम से कौन से हैं? सर्वाधिक वन और सबसे कम वन राजस्थान के किन जिलों में है? अलवर, हनुमानगढ़, प्रतापगढ़, जोधपुर, उदयपुर, जोधपुर, उदयपुर और चूरू। देखो सर्वाधिक वन है साथियों उदयपुर में और सबसे कम है चूरू में। कौन सा जिला? चूरू। तो चूरू में सबसे कम है, उदयपुर में ज्यादा है। जिलों की नगरी कहा जाता है उदयपुर को, आप सभी को सर्वाधिक जिले भी है, सर्वाधिक वन क्षेत्र उदयपुर में ही है। डी उत्तर अपना राइट हो जाएगा। प्रथम जैन तीर्थंकर आदिनाथ को समर्पित चांदखेड़ी मंदिर कहां पर स्थित है? प्रथम जो जैन तीर्थंकर थे उनका नाम था आदिनाथ, इनको समर्पित चांदखेड़ी मंदिर कहां पर है? डूंगरपुर, गंगानगर, झालावाड़ या टोंक में? तो यह आपका हो जाएगा झालावाड़ में। कहां पर है भाई? झालावाड़ में हो जाएगा।
राजस्थान के उस भौतिक स्वरूप का नाम क्या है जो थार के रेगिस्तान को चंबल की घाटी से अलग करता है? थार के रेगिस्तान को चंबल की घाटी से अलग करता है विंध्य पर्वत सरणी, चंबल नदी, मध्य प्रदेश की सीमा या अरावली पर्वत सरणी। थार के मरुस्थल को अलग करने वाला क्या है? अरावली पर्वतमाला है ना, अरावली पर्वत सरणी। तो डी आंसर अपना राइट हो जाएगा। साथियों अरावली पर्वतमाला की कुल लंबाई कितनी है? तो इसकी कुल लंबाई कितनी है? इसकी कुल लंबाई है साथियों छह सौ बानवे किलोमीटर। कितनी है भाई? छह सौ बानवे किलोमीटर है अरावली पर्वतमाला की कुल लंबाई। राजस्थान में अरावली पर्वतमाला की लंबाई कितनी है कमेंट करो। देखें राजस्थान में अरावली पर्वतमाला की लंबाई कितनी है कमेंट करो, केवल राजस्थान में। अगला सवाल है कि राजस्थान के निम्न में से कौन से जिलों में बेंटोनाइट के महत्वपूर्ण भंडार है? राजस्थान का कौन सा जिला है जहां पर बेंटोनाइट के महत्वपूर्ण भंडार है? जयपुर, कोटा, टोंक, बाड़मेर, बीकानेर, सवाई माधोपुर, जयपुर, सीकर, झुंझुनू, अजमेर, नागौर, भीलवाड़ा। तो करेक्ट आंसर भी हो जाएगा बाड़मेर, बीकानेर और सवाई माधोपुर में। अगला सवाल आ चुका है, राजस्थान में सर्वाधिक वार्षिक तापान तापांतर वाला जिला कौन सा है? वार्षिक सर्वाधिक ताप, चूरू, जैसलमेर, बीकानेर या बाड़मेर, कौन सा जिला है साथियों? तो ये आपका हो जाएगा चूरू। राजस्थान का सबसे गर्म जिला कौन सा है? तो ये गर्म जिला चूरू ही है। और राजस्थान का सबसे ठंडा जिला, सबसे ज्यादा ठंड भी यहीं पड़ती है, गर्मियों में गर्मी पड़ती है और सर्दियों में ठंड पड़ती है। मारा गया बेचारा चूरू, तो चूरू हो जाएगा। अगला सवाल क्या है कि बिजराइल की पहाड़ियों से निकलने वाली खारी नदी निम्न में से किस अपवाह तंत्र का भाग है? खारी नदी, बंगाल की खाड़ी, अरब सागर, अनिश्चित अपवाह या आंतरिक अपवाह, किस अपवाह तंत्र का भाग है भाई खारी नदी? बंगाल की खाड़ी, ए उत्तर अपना राइट हो जाएगा, जो साथी बंगाल की खाड़ी बता रहे हैं। राजस्थान की निम्नलिखित में से किस सिंचाई परियोजना द्वारा दाब यानी छिड़काव स्प्रिंकलर सिंचाई प्रणाली को अनिवार्य बना दिया गया है? कौन सी सिंचाई परियोजना द्वारा दाब सिंचाई प्रणाली को अनिवार्य बनाया है? तो ये आपकी नर्मदा नहर, चंबल नहर, साबरमती या बाणगंगा। तो ये नर्मदा नहर परियोजना है। कौन सी है भाई? नर्मदा नहर परियोजना।
अगला सवाल देखें, अगला सवाल क्या है साथियों कि प्राचीन उत्खनन स्थल नगर राजस्थान के किस जिले में स्थित है? सीकर, अलवर, टोंक या पाली। प्राचीन उत्खनन स्थल नगर कहां पर है? तो ये आपका टोंक जिले में है, तो सी उत्तर अपना करेक्ट हो जाएगा। निम्न में से कौन सी कविता सुनाने के बाद शाही नरेश यानी रॉयल किंग ब्रिटिश वॉइसराय से मिलने के लिए दिल्ली नहीं गए? रूठी रानी, शैतान सुजन, चेतावनी रा चुंगटिया या सांगलरी पीड़ा। रूठी रानी ये किसकी किसकी पत्नी थी रूठी रानी? है उमादे। रूठी रानी का क्या नाम था? रियल नाम था उमादे। रूठी रानी का ही नाम है उमादे, है ना। इसे रूठी रानी कहा जाता है क्योंकि ये रूठ गई थी। रूठने का मतलब क्या है? नाराज हो गई थी। है ये मारवाड़ के शासक थे साथियों, मारवाड़ के राजा थे, शासक थे, जिनका नाम था मालदेव जी। है मालदेव सबसे शक्तिशाली शासक था मा, मारवाड़ का। तो ये मालदेव की पत्नी थी रूठी रानी। ये नाराज होके चली जाती है भाई अजमेर, है ना, मालदेव से कभी नहीं मिलती है। चेतावनी रा चुंगटिया इस सवाल का सही आंसर हो जाएगा सी। झालावाड़ राज्य की स्थापना कब हुई? झालावाड़ राज्य की, झालावाड़ की स्थापना कब हुई बताओ देखें, किसने की थी झालावाड़ की स्थापना? जाला ने। जाला, झालावाड़ का नाम जाला के नाम पर रखा गया है। जाला जालिम सिंह ने की थी। किसने की थी? जाला जालिम सिंह ने झालावाड़ की स्थापना की 1838 में। कब की? 1838 में की। अगला सवाल क्या है कि भीनमाल महान संस्कृत कवि का जन्म स्थल है। कालिदास, माघ, पाणिनि या भास? भीनमाल, भीनमाल कहां पर है? भीनमाल है साथियों जालोर में। कहां पर है? जालोर। सबसे ज्यादा थानादार यहीं से बने थे। महान संस्कृत कवि का जन्म स्थल किसका हुआ था जन्म भीनमाल जालोर में? कमेंट करो देखानी जीवड़ा। अरे मरवा यार है माघ, कवि माघ है ना। बी आंसर अपना राइट हो जाएगा। राजस्थान दिवस कब मनाया जाता है? राजस्थान की स्थापना दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है साथियों 30 मार्च, 21 नवंबर, 30 नवंबर या 15 अप्रैल। तो 30 मार्च को मनाया जाता है। राजस्थान की स्थापना कब हुई थी? 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास को राजस्थान की क्या हुई थी? स्थापना हुई थी 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास को। अगला है कि अड़सट्टा क्या है? अगला सवाल क्या है? अड़सट्टा क्या है?
जोधपुर राज्य के अभिलेखों की महत्वपूर्ण श्रृंखला, जयपुर राज्य का भूमि संबंधी रिकॉर्ड, राज्य के अधिकारियों के मध्य पत्र का व्यवहार, एक राजा का दूसरे राज्य के राजा के साथ पत्र व्यवहार। अड़सठा होता है जयपुर राज्य का भूमि संबंधी जो रिकॉर्ड है उसे कहा जाता है। बी उत्तर अपना राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है कि मैं राजस्थान अजमेर में महर्षि दयानंद सरस्वती के द्वारा स्थापित मुद्रणालय का नाम क्या रखा गया? महर्षि दयानंद सरस्वती द्वारा स्थापित जो मुद्रणालय है इसका नाम क्या रखा गया? वैदिक प्रेस, वैदिक यंत्रालय, वैदिक मुद्रणालय या आर्य मुद्रणालय। राइट आंसर क्या हो जाएगा भाई? वैदिक यंत्रालय। क्या रखा गया? वैदिक यंत्रालय रखा गया। उन्नीस सौ उनचालीस में करौली प्रजामंडल की स्थापना किसने की? करौली प्रजामंडल की स्थापना उन्नीस सौ उनचालीस में की गई। किसके द्वारा? त्रिलोक चंद माथुर के द्वारा की गई। त्रिलोक चंद माथुर, सी आंसर अपना करेक्ट होगा। नेक्स्ट अगला सवाल क्या है? अगला सवाल क्या है साथियों, जल्दी से बताओ। देखें, अंग्रेजों ने अपनी शपथ भंग है, क्या उन्होंने अवध पर अधिकार नहीं किया? अतः उन्हें यह अपेक्षा नहीं करनी चाहिए कि भारतीय अपने शपथ का अनुपालन करेंगे। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की क्रांति के संदर्भ में यह किसने कहा था? अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय ये बात किसने कही थी कि अंग्रेजों ने अपनी शप, अंग्रेजों ने अपनी शपथ भंग की है, भंग की है। अंग्रेजों ने अपनी शपथ को क्या कर दिया? भंग कर दिया। अंग्रेजों के कौन सी शपथ लागू थी रे? कुछ नहीं लागू था, है? क्या उन्होंने अवध पर अधिकार नहीं किया? अतः उन्हें यह अपेक्षा नहीं करनी चाहिए कि भारतीय अपनी शपथ का अनुपालन करेंगे। तो ये कहा था मोहम्मद अली बेग ने। किसने कहा था? मोहम्मद अली बेग के द्वारा कहा गया ये कथन है। मेवाड़ पुकार इक्कीस सूत्रीय मांग पत्र का संबंध किससे था? मोतीलाल तेजावत, माणिक्यलाल वर्मा, विजय सिंह पथिक, साधु सीताराम दास। मेवाड़ पुकार इक्कीस सूत्री मांग का संबंध है साथियों मोतीलाल तेजावत से, एक ही आंदोलन के जनक जिसे कहा जाता है। चांद बावड़ी कठे जीवड़ा, आप बताओ देखें, आमेर, सीकर, आभानेरी या तिलवाड़ा। चांद बावड़ी है साथियों आभानेरी में। आभानेरी कहां पर है? आभानेरी है, आभानेरी दौसा है ना, चांद बावड़ी। राजस्थान के रीति रिवाज के में मोसर किसे कहा जाता है? मोसर कहीं हुए जीवड़ा?
मृत्यु भोज, विवाह के अवसर पर प्रतिभोज, दहेज या गृह प्रवेश। साथियों देखो ये मोसर है ना, ये मोसर ये एक राजस्थान की सबसे बड़ी कुप्रथा है। क्या है भाई राजस्थान की, मेरी नजर में नहीं सभी की, जो इंसान है उसकी नजर में राजस्थान की सबसे बड़ी कुप्रथा कौन सी है? मोसर। ये मोसर क्या होता है, जब किसी व्यक्ति की क्या हो जाती है साथियों, मृत्यु हो जाती है। मृत्यु से पीछे उस व्यक्ति के पीछे से क्या किया जाता है, उस व्यक्ति की मृत्यु के बाद में उसके पीछे क्या बनाया जाता है, भोजन। एक बड़ा भोजन का आयोजन किया जाता है। भोजन का क्या होता है, एक बहुत बड़ा आयोजन किया जाता है और सभी लोगों को बुलाया जाता है, है ना। और इसमें बहुत बड़ा, बहुत सारी यहाँ पर कुप्रथा है। ये एक प्रकार के देखे तो कुप्रथा है। एक तो एक व्यक्ति चला गया परिवार से, उसके पीछे से मिठाइयां बना रहे हैं और आराम से खा रहे हैं लोग जा जाके। तो ये चीजें जो पुरानी चीजें हैं, एक व्यक्ति चले जाने के बाद में शौक की जगह इस प्रकार का माहौल एक बनाया जाता है। तो ये कुप्रथा साथियों लगातार हमारे समाज में कई सालों से चल रही है। हालांकि बहुत सारी कुप्रथा है जिन पर सरकार ने भी रोक लगा दी और समाज ने भी लगाई है, लेकिन इस कुप्रथा पर अभी भी रोक नहीं लगी है। इससे होता है क्या साथियों, लाखों रुपए का खर्चा होता है। मिनिमम दो तीन लाख रुपए मान लो, हमारे मारवाड़ में बात करूं तो दो तीन लाख रुपए का नॉर्मल खर्चा आ जाता है, दो से तीन लाख। तो एक व्यक्ति जो गरीब है, एक मान लो कि कोई बच्चा है, उसकी उम्र दस बीस साल है और उसके पिता की मौत हो जाती है। एक तो अनाथ हो जाता है बच्चा, उसके पिता छोड़ के चला गया, घर में शोक है और ऊपर से दो तीन लाख का ये खर्चा और आ गया। समाज के लोगों को तो मजे चाहिए है, उनको कोई मतलब नहीं है। तो इससे व्यक्ति कर्ज में दब जाता है, है ना। एक कर्जा हो जाता है, फिर ब्याज लोगों को भरते रहो, है, अब फिर पड़ोसी ब्याज पैसे नहीं दे पाते हैं तो लोग क्या करते हैं, वापिस से पैसों के बदले जमीन हड़प लेते हैं। तो ये कुप्रथा है, इसे मृत्यु भोज कहा जाता है। क्या कहा जाता है? मृत्यु भोजन। तो ये सबसे बड़ी कुप्रथा है जिस पर रोक लगानी चाहिए, लेकिन मानते नहीं लोग, मूर्ख हो जो मृत्यु भोज करता है। अगला सवाल क्या है? अगला सवाल साथियों की फड़ एक प्रकार की स्क्रॉल चित्रकार है जो राज्य स्थानीय देवताओं और भगवानों की विस्तृत धार्मिक कहानियों का वर्णन करती है। फड़ पर पहला डाक टिकट भारत सरकार द्वारा उन्नीस सौ बानवे में जारी किया गया। यह राजस्थान के निम्न में से किस स्थानीय देवी देवता से संबंधित है? साथियों फड़ या पड़, फड़ क्या होती है? एक भैया देखो फड़ आपने सुना होगा नाम, फड़ कपड़े की बनाई जाती है। ये फड़ एक प्रकार की, एक प्रकार का स्क्रॉल चित्रकार है, चित्र है जो स्थानीय देवताओं और भगवानों की धार्मिक कहानियों का इसमें वर्णन किया हुआ रहता है। फड़ पर पहला डाक टिकट भारत सरकार ने जारी किया था उन्नीस सौ बानवे में, और ये राजस्थान के किस स्थानीय लोक देवता से संबंधित है? फड़, फड़ किससे संबंधित है? कौन से लोक देवता की? देवनारायण जी की। इसकी फड़ भाई देवनारायण जी की फड़ है, वो भोपू द्वारा बांची जाती है। निमाड़ी और रागड़ी किस बोली की विशेषता है? हाड़ौती, मेवाती, मालवी या अहिरवाटी? निमाड़ी और रागड़ी किस बोली की विशेषता है? तो ये साथियों मालवी है। कौन सी है? मालवी।
भवानी नाट्यशाला किस जिले में है? भवानी नाट्यशाला किस जिले में है? झालावाड़, जयपुर, कोटा या बूंदी? तो भवानी नाट्यशाला है साथियों झालावाड़ में। तो आज की क्लास में कुछ तीस पैंतीस सवाल थे जो हमने कवर किए। आपके कितने राइट हुए हैं, क्या आपका स्कोर रहा है, कमेंट करके जरूर बताएं। इसकी पीडीएफ अपने telegram group में मिल जाएगी, तो आप telegram group जरूर ज्वाइन कर लेना।